क्या फेस ब्लीच कराने का प्लान कर रहे हो ताकि फेस पे बढ़िया वाला ग्लो हो जाए और आप रेडी हो जाओ पार्टी के लिए? आप बिल्कुल सही सोच रहे हो, बट पार्शियली। जब आप ब्लीच करते हो उस वक्त तो बढ़िया वाला ग्लो आपके फेस पे नजर आ जाता है, बट लॉन्ग रन में जो ब्लीच एक नुकसान देती है ना, वो बेअंत है। आपके फेस पे रेडनेस हो जाती है, इचिंग हो जाती है, ज़्यादा देर तक ब्लीच को छोड़ दिया जाए तो स्किन जल तक सकती है। और सिर्फ यही नहीं, अगर आप ब्लीच को रेगुलर या मोर ऑफन यूज़ करते हो तो एजिंग प्रोसेस भी फास्टन अप हो जाता है। तो फिर क्या सोचा, इज इट वर्थ इट एक ब्लीच लगाना सिर्फ उस वक्त के ग्लो के लिए और फिर बाद में एकदम स्किन डार्क हो जाए? अगर आपको इतना वर्थ इट लगता है तो ब्लीच आप लगाते रहो, बट अगर आप चाहते हो लॉन्ग रन में भी आपकी स्किन ग्लो करती रहे तो आपको एक ब्लीच बिल्कुल ही यूज़ नहीं करनी चाहिए। अब आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि आपने प्रॉब्लम तो बता दी, अब सोल्यूशन भी तो बताओ, क्या ब्लीच करे ही ना, फेस पे ग्लो आखिर आएगा कैसे? मैं आपको आज बताऊंगा कैसे आप वही ब्लीच वाला ग्लो घर बैठे बैठे अचीव कर सकते हो विद अ natural bleach. आपको पता है क्या, natural bleach आपके घर के अंदर ही है, आपकी किचन के अंदर ही है। आपको सिर्फ उन इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा करना है, मिलाना है और आपकी तैयार हो जाएगी एक natural bleach. अब मैं ये तो नहीं बोलता वो आपके बालों को ब्लीच कर देगी, क्योंकि बालों को जो ब्लीच करता है वो होता है एक केमिकल जिसको हम बोलते हैं अमोनिया, और हमारी आज की ब्लीच नेचुरल है तो कोई केमिकल तो उसके अंदर होगा ही नहीं। बट इतना गारंटी देता हूँ, जो ग्लो आपको ब्लीच देती है ना, वो ग्लो हमारी natural bleach भी देने वाली है विद इन फर्स्ट यूज। और इस ब्लीच की सबसे खास बात यह, आप इसको मोर ऑफन यूज़ कर सकते हो। जबकि आप कभी भी अगर एक ब्लीच यूज़ करोगे तो आपको एडवाइस किया जाएगा कि आपने पंद्रह दिन से पहले यूज़ करनी ही नहीं है। उसका रीज़न यही होता है कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा इरिटेट हो सकती है, डैमेज हो सकती है और जैसे मैंने बताया बर्न भी हो सकती है। पर इस ब्लीच को आप मोर ऑफन भी यूज़ कर सकते हो, हफ्ते में एक बार आराम से यूज़ करो बिना टेंशन के, और जितनी भी Tanning है, डेड स्किन है, डार्क स्पॉट है, उनको हटाओ पहले ही यूज़ में। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं how to prepare natural bleach at home. हमारी आज की natural bleach के लिए आपको टोटल चार इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। मैं सारे इंग्रेडिएंट्स बताऊंगा, उसके फ़ायदे बताऊंगा, फिर आपको बताऊंगा कैसे आपने उसको मिक्स करके प्रिपेयर करना है। पर उससे पहले अगर आपने हमारी वीडियो यहाँ तक देखी है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्यों नहीं करा, अभी के अभी नीचे जाओ और चैनल को सब्सक्राइब करो। आपका एक छोटा सा एफर्ट हमें इतना मोटिवेट करता है कि हम आपके लिए बढ़िया बढ़िया वीडियोस लेकर आते रहे आपकी ज़रूरत के अकॉर्डिंग। हम मेक श्योर करते हैं हमारी जो भी वीडियो ना आपको सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा दे और कोई भी नुकसान ना दे। तो बिल्कुल भी देरी ना करो, अभी के अभी जाओ और मेरे लिए ही सही एक चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। अब बढ़ते हैं आगे इंग्रेडिएंट्स की तरफ। इंग्रेडिएंट नंबर वन, मुल्तानी मिट्टी। अब आप इसको मुल्तानी मिट्टी भी बोल सकते हो, फुलर्स अर्थ भी बोल सकते हो, क्योंकि कई लोग कंफ्यूज हो गए थे जब मैंने लास्ट वीडियो में मुल्तानी मिट्टी वर्ड यूज़ किया था। तो आप आराम से जाओ गूगल पे फुलर्स अर्थ सर्च करो, आपको आराम से कहीं भी मिल जाएगी। अब इसके थोड़े बेनिफिट्स बता देता हूँ। आयुर्वेदा टाइम से इसको यूज़ किया जाता है for clear, bright and radiant skin.
अगर आप सिर्फ गुलाब जल या फिर नॉर्मल पानी को मुल्तानी मिट्टी साथ मिला के अपने फेस पे लगा लेते हो ना, जितना भी डर्ट है, इम्प्योरिटीज है, ऑयल है, सेबम है, वो एक्सट्रैक्ट आउट हो जाएगा। ये एक ऐसी हीलिंग क्ले है जो आपकी स्किन को इतना ज़्यादा फायदा देती है ना, सिर्फ स्किन को ही नहीं, आप इसको बॉडी पे भी लगा सकते हो, हेयर्स पे भी लगा सकते हो, जहां पे बेसिकली लगाओगे एक्स्ट्रा ऑयल को खींच लेगी और आपको देगी क्लियर, radiant और ग्लोइंग स्किन। सिर्फ यही नहीं, जब बात आती है डार्क पैचेस की, डिसकलरेशन की, स्कार्स की, ये उसके लिए भी बहुत इफेक्टिव है। और अगर आपकी स्किन एक्ने प्रोन स्किन है तो आपके लिए किसी मैजिक से कम नहीं है। एक्ने को श्रिंक करने का काम करती है। जो हमारा जितना भी डर्ट होता है, ऑयल होता है, एक्ने के अंदर जो छुपा होता है ना, ये उसको एक्सट्रैक्ट आउट कर देती है, जिससे आपके एक्ने भी प्रॉपरली श्रिंक आउट हो जाते हैं। Ingredient number two, turmeric. Again एक कमाल का ब्यूटी इंग्रेडिएंट जिसको सालों से यूज किया जाता है फॉर अमेजिंग स्किन बेनिफिट्स। जब बात आती है स्किन लाइटनिंग की, स्किन ब्राइटनिंग की या स्किन की कोई भी समस्या हो, अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरी स्किन पहले बेटर हुआ करती थी, तो टर्मरिक दम रखती है आपकी स्किन के जितनी भी डैमेज उसको रिवर्स करने का। अगर आप नॉर्मली टर्मरिक का पिंच, टर्मरिक हमें ज़्यादा क्वांटिटी में कभी नहीं डालनी होती because वो येलो सा कलर दे देती है और वो हटता नहीं है जल्दी। आपने देखा होगा ब्राइड वगैरह को या ग्रूम को हल्दी ज़रूर लगाई जाती है, उपटन ज़रूर लगाया जाता है और उसका मेजर इंग्रेडिएंट होता है टर्मरिक। तो अगर आप आज की natural bleach में टर्मरिक डालोगे, जितना भी Tanning हो रहा है, जितना भी आपकी स्किन में डैमेज हो रहा है, वो प्रॉपरली रिवर्स हो जाएगा और निकल कर आएगी क्लियर और glowing skin. Ingredient number three, curd, also known as दही। आपको बहुत आसानी से आपकी किचन तक जाकर आपको इंग्रेडिएंट मिल जाएगा, बट जो इसके फायदे हैं ना वो बहुत ही कमाल के हैं। कर्ड के अंदर होता है लैक्टिक एसिड, जो होता है alpha hydroxy acid, also known as AHA। आपने आजकल देखा होगा फेस पीलिंग बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही है, उसका मेजर इंग्रेडिएंट होता है AHA। अब आप सोचो आपके घर पे ही लैक्टिक एसिड और आप बाहर जा रहे हो मार्केट में उसको खरीदने, आप अगर नॉर्मल दही को अपने फेस पे लगाओ ना तो वो एक पीलिंग वाला काम करेगी आपके फेस पे। पीलिंग बेसिकली ये मतलब होता है डेड स्किन फेस से हट जाना और निकल कर आना एक क्लियर और ब्राइट स्किन। आप नॉर्मली कर्ड को डेली अपने फेस पे लगाओ, कुछ भी मत करो, आपके फेस पे इतना बढ़िया ग्लो आएगा, इतना बढ़िया मॉइस्चर आएगा। और मैं अपनी हर वीडियो में फोकस करता हूँ, जब ग्लो और हाइड्रेशन मिलते हैं ना तो ही हमारा फेस एक ग्लास स्किन लगता है। और हमारी आज की ब्लीच के लिए कर्ड डालना इसलिए भी मैंडेटरी थी because इसके अंदर है लैक्टिक एसिड और वो बहुत बढ़िया स्किन लाइटनिंग और ब्राइटनिंग इफेक्ट देता है। And finally ingredient number four, lemon. Lemon होता है rich source of vitamin C and citric acid, जो कमाल का स्किन लाइटनिंग और ब्राइटनिंग इफेक्ट्स देता है। ये हमारे डार्क स्पॉट कम करने का भी दम रखता है। जो लेमन है ना उससे बढ़िया natural bleach मेरे को लगता ही नहीं कोई एग्जिस्ट करती है। अब कुछ लोग इस पे आर्ग्यू करेंगे कि लेमन स्किन को ये नुकसान देता है, वो नुकसान देता है। जी बिल्कुल देता है, मैं अग्री करता हूँ, बट अगर आप उसको डायरेक्टली लगाओ, बट जो केमिकल वाली ब्लीच आप फेस पे लगाते हो ना उससे फिर भी उसके नुकसान बहुत कम है। उसके अंदर होता है अमोनिया, जो आपकी स्किन को अलग ही लेवल का डैमेज कर देता है। तो बिल्कुल भी टेंशन ना लो, लेमन को प्रॉपरली यूज करो, बट डायरेक्टली कभी नहीं यूज करना चाहिए और लंबे ड्यूरेशन तक अपनी स्किन पे छोड़ना नहीं चाहिए। और जो हम आपके लिए आज रेडी करा रहे हैं उसके में तीन इंग्रेडिएंट और है लेमन के अलावा, तो बिल्कुल टेंशन फ्री होकर आप इस ब्लीच को यूज करो, प्रोवाइडेड आपकी स्किन ओवर सेंसिटिव नहीं होनी चाहिए और आपकी स्किन लेमन से एलर्जिक नहीं होनी चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं अपनी मैजिकल रेमेडी की तरफ कि कैसे आपने इस मैजिकल ब्लीच को प्रिपेयर करना है।
सबसे पहले ले लो एक ग्लास बोल, उसमें आपने डालना है एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, पिंच ऑफ टर्मरिक, उसमें आपने ऐड करना है एक चम्मच दही। थिक दही हो तो ज़्यादा बढ़िया, बट ऐसी कोई ऐसा कंपल्शन नहीं है, जो दही अवेलेबल है उसका एक चम्मच डाल लो, प्रॉपरली बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो। उसमें आपने ऐड करना है एक चम्मच lemon juice, again properly mix कर लो। अगर आपको ऐसा लग रहा है बहुत ही ज़्यादा थिक हो रही है तो थोड़ी सी आप दही और मिला सकते हो और अपना एक बढ़िया वाला पेस्ट रेडी कर सकते हो। इसको बढ़िया ढंग से मिक्स कर लो, पूरे फेस पे, नेक पे, हैंड्स पे, जहां जहां आपको Tanning हो रही है या जहां जहां ब्लीच करने का प्लान कर रहे थे, नेक वगैरह पे तो लगाओ, बहुत ज़रूरी है, Tanning प्रॉपरली हट जाएगी। वहां पे लगाओ, 15 से 20 मिनट के लिए इसको लीव ऑन करके रखना है। हल्की फुल्की टिंगलिंग सेंसेशन आपको फील होगी, बट बिल्कुल भी टेंशन ना लो, इसका सिर्फ ये मतलब है कि ब्लीच आपके फेस पे काम कर रही है। बट अगर आपको ओवर बर्न लगे, ओवर ज़्यादा टिंगलिंग सेंसेशन हो, तो उसको उसी वक्त वाइप ऑफ कर दो, टेंशन ना लो, कोई नुकसान नहीं देगी। लेमन का जो एसिडिक नेचर है ना, वो हमारी स्किन में ये थोड़ा सा सेंसेशन देता है। बट वही बात है, अगर फेस को ब्लीच करना है, Tanning हटानी है, तो थोड़ा सा tingling sensation is very normal. तो अपने फेस पे लगाओ, बीस मिनट के लिए रखो और इसको प्रॉपरली वॉश कर दो। पहले यूज में जो एक ग्लो देने वाली है ना, वो मैं वर्ड्स में आपको बयान नहीं कर पाऊंगा। मार्केट वाली ब्लीच से कम नहीं होगी, इस बात की श्योरिटी देता हूं। ज़्यादा इसलिए नहीं कहता बिकॉज उसके अंदर इतना ज़्यादा केमिकल होता है और केमिकल से हम कभी कंपैरिजन नहीं करते। हमारी वाली ब्लीच में कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, कोई केमिकल नहीं है। बट जब बात रिजल्ट की आती है, मार्केट वाली ब्लीच को टक्कर देने वाली है ये वाली ब्लीच। तो आज ही ट्राई करो इस natural bleach को और अपने नेचुरल चार्म को बोलो, मेरा दिल ये पुकारे आजा, और वो भागा आएगा आपकी तरफ और आप शाइन करोगे लाइक नेवर बिफोर। आप ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं जो परेशान हो चुके हैं Tanning से और ब्लीच करा के भी परेशान हो चुके हैं कि मेरी स्किन डैमेज हो जाती है, कुछ ही दिन में डार्क हो जाती है। ये वाली ब्लीच फॉर श्योर उनको ग्लो तो बढ़िया देगी, बट स्किन डार्क नहीं करेगी, मार्क माय वर्ड्स। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.